तो चलिए बात करते हैं UAE women versus Hong Kong women के बीच जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा। सबसे पहले दोनों टीमों में स्ट्रोंग की बात की जाए तो यूएई वोमेन की टीम जो है थोड़ी सी स्ट्रोंग है और इनके विन भी करने के चांस काफ़ी अधिक है। जब दोनों टीम आपस में दो बार टकराई थी तो दोनों बार यूएई वोमेन की टीम ने ही विन किया था, लेकिन फिर भी एक कड़ी टक्कर हो सकती है। टीम बनाने में थोड़ा सा दिक्कतें आ रही क्योंकि सभी का टीम लगभग सेम बेसिस पे बन रहा है और वो प्लेयर भी बेहतर है। तो मैं जानबूझकर यानी कि ज़बरदस्ती आप कह सकते हो मैं रिस्क लेने वाला हूं, तो इन्वेस्ट जो है आप अपने अनुसार करना, ज़्यादा नहीं करना। प्लेइंग इलेवन आए ना आए उनका आपको टेंशन नहीं लेना है, कहीं ना कहीं से मैं प्लेइंग इलेवन तो प्रोवाइड कर ही दूंगा। तो इनके लिए आपको करना क्या होगा, हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना काफ़ी ज़रूरी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक के जरिए जुड़ोगे सही सटीक चैनल पे चले जाओगे। अगर यदि आप चाहो तो सर्च भी कर सकते हो Domestic Playing11। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर सर्च करोगे यहाँ पर देख सकते हो चौवालीस पॉइंट पाँच के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेंगे, यहीं पर आपको आकर जुड़ जाना है। इनसे अधिक सब्सक्राइबर वाले, कम सब्सक्राइबर वाले हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे। वो बिल्कुल फेक चैनल है, ओरिजिनल चैनल आपकी स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं आईसीसी रैंकिंग दोनों टीमों को क्या है। तो यहाँ पर देखो यूएई वोमेन की देखा जाए तो यहाँ पर पंद्रह है आईसीसी रैंकिंग, इनके अलावा हांगकांग वोमेन का यहाँ पर तेईस है। तो इन्हीं से अंदाज़ा लगा सकते हो कि यूएई वोमेन की टीम जो है थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फिर भी आप वन साइडेड टीम नहीं बना सकते क्योंकि दोनों टीमों में ऑलराउंडर सेक्शन जो है काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों यहाँ पर यूएई वोमेन और हांगकांग वोमेन की टीम जो आपस में खेली थी मुकाबला, यहाँ पर ग्यारह रन से यहाँ पर देखो यूएई वोमेन ने यहाँ पर विन किया था। ई ओजा की बात करें यहाँ पर बाईस रन जड़ी, साथ में ये गेंदबाजी भी करेगी। के ई गोडजे की बात किया तो यहाँ पर अट्ठाईस रन, इनके अलावा टी सतीश ने यहाँ पर पाँच रन की पारी खेली। इनके अलावा इनके कैप्टन सी मुगल यहाँ पर बीस रन की पारी खेली। और यहाँ पर सी सेना वीरंते की बात की जाए तो यहाँ पर इन्होंने तेरह रन की पारी खेली। तो दोस्तों ये है इनका स्कोर कार्ड। इनके अलावा यहाँ पर इनकी गेंदबाजी देखी जाए तो सी मुगल ने दो विकेटें ले गए। ई ओझा की बात करें यहाँ पर दो विकेटें। इनके अलावा सीना बी रंथने की बात की जाए तो यहाँ पर चार ओवर में इक्कीस रन देकर एक विकेटें ले गए थे। यहाँ पर एक का नाम ही पता नहीं, वहाँ पर ऐड नहीं किया गया। इनके अलावा सारे गेंदबाज ने गेंदबाजी किया। एम गौर की बात की जाए तो इन लोगों को विकेटें नहीं मिला, लेकिन अच्छी गेंदबाजी की। इन्हीं के अनुसार देखा जाए जब हांगकांग वोमेन बल्लेबाजी किया था तो एन मिल्स ने यहाँ पर सैंतीस, के चंद चौबीस, एम हिल ने यहाँ पर चौबीस रन जड़े थे। गेंदबाजी देखी जाए तो के चंद ने यहाँ पर तीन विकेटें, इनके अलावा आर वेंकटेश की बात किया दो विकेटें ले गए। आर वेंकटेश ऑलराउंडर सेक्शन में जिनको पिक करना थोड़ा सा मुश्किल है। एम हिल काफ़ी बढ़िया है, एम बी बी भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन एम बी बी ज़्यादा ओवर नहीं करते। आई शहर और एम बी बी में ओवर यहाँ पर कट हुआ था, यहाँ पर देख सकते हैं।
इनके अलावा यहाँ पर देखो दूसरी बार जब मुकाबला इन दोनों के बीच हुआ था तो ई ओझा 19 रन, इनके अलावे कोई कुछ खास पारी नहीं खेल पाए थे। गेंदबाजी में देखा जाए वेंकटेश दो विकेटें ले गए थे, ओझा एक विकेटें, इनके अलावे बाकी के एक एक विकेटें मिला था और सी मुगल को यहाँ पर कोई विकेटें नहीं मिला। लेकिन गेंदबाजी इन्होंने चार ओवर में नौ ही रन दिए, काफ़ी धमाकेदार गेंदबाजी इन्होंने किया था। अब यहाँ पर देखा जाए हांगकांग वुमेन की तरफ से तो के चैन ने 19 रन की पारी खेली, इनके अलावे कोई कुछ खास नहीं कर पाए। गेंदबाजी में जे टिटमस ने दो विकेटें, बी चैन दो विकेटें ले गए, इनके अलावे आर वेंकटेश ने एक विकेटें, के चैन एक विकेटें, ये सांटो की बात के एक ही ओवर डाले छः रन देकर एक विकेटें ले गए, तो अच्छी खासी गेंदबाजी रही थी। तो दोस्तों यहाँ पर यूएई वुमेन के लास्ट के कुछ मैच देखा जाए जो अलग अलग टीम के खिलाफ खेला, तो यहाँ पर देख सकते हैं ई ओझा ने यहाँ पर एक सौ अंठावन रन की टी ट्वेंटी में जबरदस्त पारी खेली। के इगोडजे की बात करें यहाँ पर सड़सठ रन, टी सतीश चार रन मार के नाबाद रहे, क्योंकि इनके जगह जो बरमुंडा या फिर कुछ अलग टीम है मुझे याद नहीं आ रहा है, तो काफ़ी कमज़ोर टीम थी, इस वजह से इन्होंने यहाँ पर काफ़ी बढ़िया खेल लिया। एल केन्नी की बात करें चार विकेटें लगे, के शर्मा दो विकेटें। देखो इन लोग के टीम पे गेंदबाजी ऑप्शन काफ़ी अधिक होते, कौन सा गेंदबाज कितना ओवर करेगा ये मुश्किल है, इसलिए टीम बनाना थोड़ा सा रिस्की नज़र आता है। एम गौर यहाँ पर एक विकेटें लगे, इनके अलावा फिर से देखोगे तो यहाँ पर एल केन्नी तीन विकेटें, एस कोट्टे दो विकेटें। देखो एल केन्नी अक्सर गेंदबाजी नहीं करती है, ये कमज़ोर टीम के खिलाफ खेला गया इसलिए इनसे गेंदबाजी ज़्यादातर कराई गई, तो थोड़ा सा आपको याद रखना है कि किसी भी तरह से ये मैच अलग फलग भी हो सकता है। ई ओझा यहाँ पर देखो ओपन आती थी, लेकिन यहाँ पर चार नंबर पे अट्ठाईस रन की पारी। के इगोडजे की बात करें यहाँ पर बिरानवे रन की पारी, एल केन्नी एक रन, टी सतीश सत्ताईस रन की पारी खेली थी। गेंदबाजी देखोगे तो ऐसा गेंदबाजी रहा था कि कोट्टी ई ओझा तीन तीन विकेटें ले गए थे। तो दोस्तों इनके अलावा हांगकांग वुमेन का यहाँ पर स्कोर कार्ड देखा जाए तो एम हिल पचपन रन, एन मिल्स चालीस रन, लास्ट के कुछ मैच है जो कमजोर टीम के खिलाफ इन्होंने खेली थी। केरी चेन यहाँ पर छब्बीस रन की पारी खेली। गेंदबाजी देखी जाए एम हिल, एम बी बी एक एक विकेटें और केरी चेन को भी एक विकेटें मिला था। बी चेन ने यहाँ पर चार ओवर में अठारह ही रन दिए, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी किया। नाथन मिल्स यहाँ पर देखा जाए चौंतीस रन, केरी चैन यहाँ पर तैंतालीस रन की पारी खेली। गेंदबाजी में यहाँ पर बी चेन ने दो विकेटें, आई सहर ने दो विकेटें, आर बेन केटस ने यहाँ पर एक विकेटें ले गए थे। इनके अलावा फिर से इनका मुकाबला देखा जाए तो एम हिल यहाँ पर छत्तीस रन की पारी खेली, कैरी चेन ने यहाँ पर अड़तीस रन की पारी खेली। इनके टीम में सबसे महत्वपूर्ण है एम हिल और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कर सकते हैं केरी चैन को आप मान सकते हैं। तो ये दोनों के ऊपर ही डिपेंड करता है स्कोर और विरोधी टीम का कितने विकेटें गिरती है। यहाँ पर केरी चैन दो विकेटें लगे, आई सहर एक विकेटें लगे। यहाँ पर बल्लेबाजी देखोगे तो एम हिल ने बयालीस, नाथन मिल्स ने सोलह, केरी चैन ने सत्रह और ई लाई ने यहाँ पर चौदह रन की पारी खेली। तो दोस्तों हम लोगों ने सारा स्कोर कार्ड देख लिया। अब चलिए हम लोग देखते हैं कॉम्बिनेशन क्या बन रहा है।
तो दोस्तों कॉम्बिनेशन तो हम लोग देखेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए जो मैं एक टीम ऑलरेडी यहाँ पर बना के रखा हूँ, यहाँ पर देखा जाए तो ई ओझा को मैं कैप्टन दिया, लेकिन ये हमारा फाइनल टीम होगा नहीं। फाइनल टीम क्यों नहीं होगा कि बाकी का जितना भी प्लेयर है लगभग सब सही और सटीक है, तो जो खेलेगा उनके अनुसार पिक करना। टी सतीश को यहाँ पर पिक किया, इस शहजाद भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन टी सतीश यहाँ पर देखा जाए तो यूएई का यहाँ पर विकेट कीपिंग करेंगे। अगर यदि विकेट कीपिंग की भूमिका में रहते हैं तो पिक करेंगे, वरना मैं ड्रॉप भी कर सकता हूँ। नाथन मिल्स भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, इनका भी सिलेक्शन देखो काफ़ी बढ़िया है, इन्हें भी पिक करना चाहिए, लेकिन मैं फिलहाल के लिए पिक नहीं किया हूँ। ई ओझा की बात की जाए, इनके अलावा यहाँ पर देखो इनका नाम आपको केविसा की बात की जाए, ई गोडजे जो नाम मैंने पढ़ा था वो यहाँ पर है, तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। इलाई ज़्यादा बेहतर नहीं है। एल केन्ने को यहाँ पर पिक किया गया, खेलती है तो गेंदबाजी देखो करने के चांस काफ़ी कम है, अक्सर ये ओपन भी आ जाती है, तो इस वजह से खेलेगी तो एक रिस्की चॉइस होगा, लेकिन रिस्क के साथ हम लोग खेल सकते हैं। एम हिल के चैन, इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए केरी चैन का यहाँ पर कैप्टन भाज के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। इनके अलावे चमानी सेना वीरंते की बात की जाए, यहाँ पर देखो इनको मैं पिक किया, इनका भी देखो बल्लेबाजी कोई सही और सटीक नहीं, कई बार चार नंबर पे आते हैं, कई बार काफ़ी नीचे बल्लेबाजी के लिए आते हैं, लेकिन अक्सर ये चार ओवर गेंदबाजी करते हैं। सी मुगल की बात की जाए तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है कैप्टन भास के लिए, लेकिन बल्लेबाजी के लिए थोड़ा सा नीचे आते हैं और इनके बल्लेबाज जो ऊपरी क्रम के वो थोड़ा सा स्ट्रोंग है, इस वजह से ज़्यादा बल्लेबाजी इन्हें नहीं मिल पाती है। और वेंकटेश को चाहो तो पिक कर सकते हो, यहाँ पर एक चॉइस बनता है। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए सुम्भा की बात करें, इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, तो इन्हें भी पिक कर सकते हो, लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन में है तो पिक करना थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ रहा है। एस यू जी एल पे ट्राई करना, लेकिन चार ओवर ये गेंदबाजी अक्सर करती नहीं है। बी चैन को तो आपको पिक करना होगा, के शर्मा भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। आई शहर अगर यदि इनको पिटाई पड़ती है तो दो ही ओवर कर पाती है, एक से दो ओवर, नहीं तो ये चार ओवर करने की क्षमता रखती है। फिलहाल के लिए कैप्टन वाज के लिए बेस्ट ऑप्शन देखा जाए तो देखो के चैन सी मुगल ही होना चाहिए, ये दोनों के ऊपर ही आपको जाना चाहिए। लेकिन मैं थोड़ा सा रिस्क लेने वाला हूं क्योंकि सेम और सटीक टीम सभी का बनता है तो मज़ा नहीं आता है, तो मैं रिस्क कुछ अलग लूँगा, प्लेयर पे भी रिस्क लूँगा, तो आप लोग ज़्यादा इन्वेस्ट मत करना, कम इन्वेस्ट करना और थोड़ा सा हम लोग मज़ा से खेलेंगे। तो फिलहाल के लिए ये टीम सेव कर लो, ये टीम तो मैं बार बार कर रहा हूँ, फाइनल नहीं, फाइनल टीम जो आएगी वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आएगी। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ।